नमस्कार दोस्तों, मैं Vipin singh एक बार फिर स्वागत करता हूं आप सभी का आपके चैनल creatownworld पर, जिसका मतलब है अपनी सोच बदलिए, अपनी दुनिया बदलिए। दोस्तों, उम्मीद करता हूं इस लॉकडाउन जैसी परिस्थितियों में आप और आपका परिवार बिल्कुल स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे। दोस्तों, आज एक बार फिर हाजिर हूं आप सभी के बीच में Renatus wellness private limited की एक और अच्छे टॉपिक के साथ। आज की इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूंगा, कंपैरिजन करूंगा कि आपके वर्तमान समय में अभी जो वर्क आप कर रहे हैं उस वर्क के साथ-साथ यदि आप रेनेटस को भी अपनी लाइफ में ऐड कर लें तो आपको कितने सारे बेनिफिट मिलने वाले हैं। क्योंकि रेनेटस और आपके अर्निंग सोर्स में कंपैरिजन करने के बाद आज आपको पता लगने वाला है कि रेनेटस आपकी लाइफ में एक बहुत बड़ा अहम रोल अदा कर सकती है। तो चलिए दोस्तों, आगे चलते हैं और शुरुआत करते हैं आज के इस न्यू टॉपिक की और न्यू वीडियो की। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आने वाली मेरी लेटेस्ट वीडियो के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। दोस्तों, अभी वर्तमान समय में देखिए हमें पैसे की आवश्यकता है और हम पूरी लाइफ में पैसे के पीछे जाते हैं। और पैसे के लिए मैं एक बात बोलना चाहता हूं कि पैसा बहुत इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है हम, हम सबकी लाइफ में, क्योंकि पैसे के लिए एक लाइन बोली जाती है कि पैसा सिर्फ वहाँ काम नहीं आता जहाँ पैसे की आवश्यकता नहीं होती है, अन्यथा पैसा हर जगह काम आता है जहाँ पैसे की आवश्यकता होती है। ये लाइन बहुत गहरी है, इसको आप दोबारा सुनिए और सोचिए कि पैसा आपकी लाइफ में कहाँ महत्वपूर्ण है। तो चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं कि ये मनी यानी कि पैसा आपको कमाने के लिए आप किस किस सोर्स से जुड़ सकते हैं। अभी तक एक रिसर्च हुई है पूरे के पूरे वर्ल्ड में, जहां सिर्फ बताया गया है कि अभी सिर्फ 4 ऐसे सोर्स हैं जहां से पैसा कमाया जा सकता है और मोस्टली लोग यही वर्क, वर्क अपने जीवन में करते हैं, इसी वर्क को करके वो पैसे को कमाते हैं। तो पहला जो सोर्स है हमारा, वो पहला सोर्स है जॉब, यानी कि हम सभी व्यक्ति नौकरी करते हैं। नौ-, जो व्यक्ति नौकरी कर रहे हैं वो नौकरी करके पैसा कमा रहे हैं और ये बहुत अच्छी चीज़ है क्योंकि अपनी जीविका को चलाने के लिए हमें नौकरी करनी पड़ती है। दूसरा जो अर्निंग सोर्स होता है वो होता है दोस्तों बिजनेस। और जो मैं बिजनेस की बात कर रहा हूँ वो बड़े कॉरपोरेट बिजनेस की बात नहीं कर रहा हूँ, ये ऐसे बिजनेस हैं जो कि एक तरह से जॉब की तरह ही दिखाई देते हैं। लाइक आपके आसपास दुकान चलाने वाले, सब्जी बेचने वाले या इस टाइप के ऐसे लोग जो अपने बिजनेस से रोज़ अर्निंग करते हैं और अपनी जीविका को चलाते हैं, यानी कि एक मिडिल क्लास बिजनेस हम इसको बोल सकते हैं।
अब मैं बात करूंगा थर्ड अर्निंग सोर्स यानी कि सेल्फ एम्प्लॉय। ये सेल्फ एम्प्लॉय कौन होते हैं? ये ऐसे लोग हैं जो सिर्फ अपनी एजुकेशन के माध्यम से अपनी अर्निंग सोर्स करते हैं। लाइक डेंटिस्ट हो सकते हैं, लॉयर हो सकते हैं, सीए हो सकते हैं। ऐसे बहुत सारे प्रोफेशन हैं जिसमें आप अपना ऑफिस खोल के बैठते हैं और अर्निंग करते हैं। फिर नेक्स्ट हम बात करेंगे इन्वेस्टमेंट की, यानी कि एक अर्निंग सोर्स हमारे जीवन में ऐसा भी है जहां सिर्फ हम पैसा इन्वेस्ट करते हैं और उस इन्वेस्ट करने से जो हमें इंटरेस्ट होता है या प्रॉफिट होता है उससे ही हम अपनी जीविका चलाते हैं। अभी तक पूरे वर्ल्ड रिसर्च में बताया गया सिर्फ ये मात्र ऐसे चार रिसोर्सेज अभी तक ऐसे माने गए हैं जिसमें से लोग पैसा कमाते हैं और अपनी जीविका चलाते हैं। अब आगे वाली स्लाइड में हम कंपैरिजन करेंगे इन सभी अर्निंग सोर्स का एक दूसरे से कि कहाँ हमें जाने के लिए हमें क्या चीज़ चाहिए, कितनी एजुकेशन चाहिए और हमें यहाँ से क्या मिलने वाला है। तो दोस्तों जॉब है, बिजनेस है, सेल्फ एम्प्लॉय है, इन्वेस्टमेंट है और इसको हम देखेंगे इसमें हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ सकती है, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हमारी होती हैं, किससे कंपैरिजन करना है, education, time, stress, risk, income, investment और ग्रोथ। यानी कि इन सारे प्रोफेशन में, इन सारे सारे इन अर्निंग सोर्स के अंदर हम देखेंगे कि हमें यहाँ से क्या-क्या मिल सकता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जॉब की। तो जॉब करने के लिए दोस्तों हमें एजुकेशन की आवश्यकता होती है, बिल्कुल चाहिए। टाइम भी हमें पूरा चाहिए, बिल्कुल चाहिए, क्योंकि हमें एजुकेशन हमारी अच्छी है और हम टाइम अपनी नौकरी में पूरा दे पा रहे हैं तो हमें अर्निंग होने की संभावना बनी रहती है। स्ट्रेस यानी कि मानसिक तनाव हमेशा बना रहता है, क्योंकि जब तक नौकरी है जब तक पैसा आएगा, जिस दिन आपकी नौकरी छूट जाएगी उस दिन आपको पैसा नहीं आएगा। डिपेंड करता है नौकरी आपकी गवर्नमेंट है या आपकी प्राइवेट नौकरी है। वैसे आज के इस दौर में देखा जाए ना तो गवर्नमेंट जॉब सेफ है और ना ही प्राइवेट जॉब सेफ है। आज जिस समय वीडियो बना रहा हूँ, आज भारत में लॉकडाउन की स्थिति है और जैसे ही लॉकडाउन आपका फिनिश होगा आप देखेंगे कि भारत की अर्थव्यवस्था बहुत डाउन जाने वाली है। पूरे विश्व के अर्थशास्त्री बोल रहे हैं कि जहाँ-जहाँ कोरोना वायरस का इफेक्ट रहा है वहाँ अर्थव्यवस्था बहुत डाउन जाने वाली है और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी नौकरियाँ, जिनके बिजनेस रातों रात ख़त्म हो सकते हैं। बात कर रहे थे दोस्तों हम रिस्क की, तो रिस्क हमेशा बना रहेगा क्योंकि जब तक आपकी जॉब है जब तक आपका अर्निंग सोर्स बना हुआ है। जिस दिन आपकी जॉब गई या कुछ ऐसा मिस हैपनिंग आपके साथ हो गई कि आप अपनी जॉब को पूरा नहीं कर पा रहे हैं या वहाँ पर नहीं जा पा रहे हैं, आपका कुछ ऐसा लॉस हो गया है, तो आपके लिए ये बहुत बड़ा झटका हो सकता है आपकी लाइफ में। इसलिए जॉब वाले सेक्टर में हमेशा रिस्क बना रहता है।
नेक्स्ट हम बात करेंगे इनकम की, तो इनकम यहाँ पर होती है और जॉब के लिए सिर्फ मैं एक लाइन यहाँ पर बोलना चाहूँगा कि जॉब कभी भूखा मरने नहीं देती और तरक्की कभी करने नहीं देती, यानी कि यहाँ पर हमेशा लिमिटेड इनकम आपकी बनी रहती है। इन्वेस्टमेंट यहाँ पर किसी प्रकार का नहीं होता है क्योंकि आपको सिर्फ एजुकेशन लेनी है। आपकी एजुकेशन के आधार पर, आपके जॉब में कितना आप टाइम दे रहे हैं उसके आधार पर आपको इनकम होती है। अब बात करेंगे ग्रोथ की, तो ग्रोथ यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्लो है, बहुत बहुत धीरे धीरे यहाँ पर ग्रोथ होती है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों बिजनेस की, तो बिजनेस एक ऐसा सेक्टर है जहाँ पर आपको एजुकेशन की आवश्यकता नहीं पड़ती है। जिस मिडिल क्लास में बिजनेस की बात कर रहा हूँ उसमें आपको एजुकेशन की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। टाइम आपको प्रॉपर देना पड़ेगा, जॉब से ज़्यादा देना पड़ेगा। जब तक आप दुकान पर बैठे रहेंगे, जब तक आपका प्रोडक्ट सेल होता रहेगा, माल बिकता रहेगा, जब तक आपको इनकम आती रहेगी। स्ट्रेस यहाँ पर जॉब से ज़्यादा मानसिक तनाव है क्योंकि यहाँ पर हमेशा कंपटीशन बना रहता है और मार्केट में आ रही नई नई टेक्नोलॉजी के आधार पर आपको अपने बिजनेस को अपडेट करते रहना पड़ता है। रिस्क पूरा बना रहता है क्योंकि ना जाने कब कौन सा ऐसा ट्रेंड आ जाए जब आपका बिजनेस ठप हो जाए, और आपको अगर बिजनेस को बनाए रखना है तो हमेशा आपको नॉलेज गेन करते रहनी पड़ेगी अपने बिजनेस के सेक्टर की और हमेशा अपडेट रहना पड़ेगा। पैसा मार्केट में रोटेट होता रहता है, पैसा मार्केट में फंसा रहता है, इस वजह से हमेशा रिस्क बना रहता है। इनकम यहाँ पर भी लिमिटेड होती है, सिर्फ जीविका चलाने लायक यहाँ पर आपको इनकम मिलती रहती है। इन्वेस्टमेंट यहाँ पर प्रॉपर होता है क्योंकि जब तक बिजनेस में इन्वेस्टमेंट नहीं होगा जब तक आपका बिजनेस भी स्टार्ट नहीं होगा। इस कैटेगरी के हम अंदर भी हम देखेंगे तो जो ग्रोथ है वो जॉब से थोड़ी बेटर हो सकती है, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं है कि आप एक अच्छी लाइफ को जी सकें या आपका जीविका बहुत बढ़िया पटरी पे चल सके। बात करेंगे अब नेक्स्ट सेल्फ एम्प्लॉय की। ये कैटेगरी ऐसी कैटेगरी है जहां पर आपको एजुकेशन की, हायर एजुकेशन की आवश्यकता होती है और आज इस दौर के अंदर आपको अपने फील्ड में, यदि आप डेंटिस्ट हैं या फिर लॉयर हैं या सीए हैं या आप इस तरीके के कुछ भी प्रोफेशन में हैं जहां आप अपनी एजुकेशन के आधार पर ऑफिस को खोलकर बैठे हुए हैं और अर्निंग कर रहे हैं, तो आज आपको अपने वाले फील्ड में अच्छा पैसा कमाने के लिए एक स्पेशलिस्ट बनना पड़ेगा, अन्यथा आप यहाँ पर भी पैसा ज़्यादा नहीं कमा पाएंगे क्योंकि यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा कंपटीशन है। क्योंकि जहाँ एजुकेशन आती है वहाँ पर कंपटीशन पहले ही खड़ा है। हर साल नब्बे लाख स्टूडेंट बाहर आते हैं एजुकेशन ग्रेजुएशन करने के बाद और उन सबको नौकरी या रोज़गार चाहिए होता है। बहुत सारे आपके प्रोफेशन में से भी निकल कर आते हैं और वो भी आप ही की तरह ऑफिस खोल कर बैठे हुए हैं। यदि आप अपडेट नहीं हो रहे हैं, आप नॉलेज गेन नहीं कर रहे हैं, तो आप अपने सेक्टर में बहुत जल्द फेल होने वाले हैं।
इनका यहाँ इनकम की बात करें तो यहाँ पर लिमिटेड बनी रहेगी और सबसे बड़ा रिस्क यहाँ पर ये बना रहता है कि यहाँ पर टोटल आपकी इनकम सिर्फ आपके ऊपर डिपेंड रहती है, आपकी नॉलेज के ऊपर डिपेंड रहती है। जिस दिन आपके साथ कुछ मिस हैपनिंग हो गई या कुछ ऐसा आपके जीवन में घटित हो गया कि आप अपने ऑफिस पे नहीं जा पा रहे हैं, तो आपकी इनकम उसी दिन से रुक जाती है। ये सबसे बड़ा रिस्क इस वाली कैटेगरी में मैं मानता हूँ। इन्वेस्टमेंट यहाँ पर कुछ नहीं करनी पड़ती है। अगर आप एक बड़े प्रोफेशन में अपने आप को ऊंचाइयों पे ले जाना चाहते हैं तो आपको अपने आप को अपडेट करने के लिए, ग्रो करने के लिए इन्वेस्टमेंट की आवश्यकता पड़ सकती है। ग्रोथ की बात करें तो यहाँ पर भी इतनी ज़्यादा ग्रोथ नहीं है, यहाँ पर स्लो ग्रोथ होती है। लेकिन अगर आप अच्छे से अपना आप को ग्रो कर पा रहे हैं, नॉलेज गेन कर पा रहे हैं और अपने फील्ड में थोड़ा-थोड़ा स्पेशलिस्ट बनने की राह पर बढ़ चुके हैं, तो ग्रोथ थोड़ी सी बिजनेस वाले प्रोफेशन से और जॉब वाले प्रोफेशन से आप थोड़ा बेटर यहाँ पर कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे इन्वेस्टमेंट की, तो इन्वेस्टमेंट में ना आपको एजुकेशन चाहिए, ना आपको टाइम चाहिए। स्ट्रेस हायर यानी कि बहुत हायर स्ट्रेस यहाँ पर बना रहता है। यहाँ पर मानसिक तनाव ऊपर वाली तीन तीनों कैटेगरियों से सबसे ज़्यादा बना रहता है, क्योंकि मार्केट में सबसे ज़्यादा पैसा भी इसी कैटेगरी में फंसा हुआ होता है। इन्वेस्टमेंट में आपको बड़ा इन्वेस्टमेंट करना है, जब भी आप अपनी जीविका को चला पाएंगे, अन्यथा आप नहीं चला पाएंगे। और अगर इनकम की बात करूंगा तो यहाँ पर इनकम लिमिटेड नहीं है। यहाँ पर ये इनकम के लिए मैं एक शब्द का इस्तेमाल करूंगा जिसे हम जुआ बोल सकते हैं, गैम्बल बोल सकते हैं। हमेशा ज़िंदगी उलट-पुलट होने की संभावना बनी रहती है और पैसा आ भी रह, आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता। ये वाली असमंजस हमेशा माइंड में चलती रहती है। हमेशा मार्केट में पैसा बड़े अमाउंट में फंसा हुआ होता है। ग्रोथ कभी भी इस कैटेगरी में देखने को आपको नहीं मिलने की, क्योंकि एक तरह का जुआ है और जिस दिन पैसा आता है अगले पल उससे पैसा जा भी सकता है। ये कौन सी कैटेगरी है? यहाँ पर शेयर मार्केट हो सकता है, स्टॉक मार्केट हो सकता है, या इसके अलावा जो बड़े-बड़े इन्वेस्टमेंट करने वाले सेक्टर हैं उन सबको इन्वेस्टमेंट का एरिया बोला जाता है। तो दोस्तों अभी तक हमने इन चारों कैटेगरी में बात करी है कि आप कौन सी कैटेगरी में रहकर आप यहाँ से क्या हासिल कर सकते हैं। दोस्तों अभी आप कोई सी भी कैटेगरी में हैं, इसमें से आप जो कर रहे हैं, आपका जो अनुभव है बिल्कुल करते रहिए, लेकिन साथ में एक चीज़, एक ऐसा बिजनेस आप ऐड कर सकते हैं जिससे आपकी लाइफ को बहुत अच्छी सपोर्ट यहाँ से मिल सकती है। कौन सा है वो बिजनेस जिसकी मैं बात करने जा रहा हूँ? उसका नाम है Renatus wellness private limited का ये बिजनेस है और बहुत सिंपल और आसान ये बिजनेस होता है।
अब इन सभी सेक्टरों से हम इसका कंपैरिजन करेंगे तो बहुत आसान है इसे करना। कैसे, आइए समझते हैं। एजुकेशन बिल्कुल नहीं चाहिए। यदि आप ट्वेल्थ हैं, टेंथ हैं, एज आपकी एटीन प्लस है और सीखने की और मेहनत करने की आपके अंदर ललक है तो यहाँ पर सिर्फ इतनी ही एजुकेशन की आवश्यकता चाहिए। और हो सकता है बहुत सारे लोग यहाँ पर इससे कम एजुकेशन पे भी ग्रो कर जाते हैं। टाइम की बात करें तो टाइम आप अपने अनुसार दे सकते हैं। डेली एक से दो घंटा आप सीख कर, लर्न कर कर इस बिजनेस को किया जा सकता है और साथ ही साथ अपने वर्तमान काम के साथ भी इसे किया जा सकता है। स्ट्रेस और मानसिक तनाव इस वजह से नहीं होता है क्योंकि आप ना तो यहाँ पर फुल टाइम देते हैं स्टार्टिंग में और ना ही आपका कोई बड़ा अमाउंट, बड़ी मनी आपकी मार्केट में नहीं फंसी हुई है। यहाँ आपको किसी को पैसा नहीं देना होता है, बड़ा अमाउंट में कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करना होता है और पूरा समय भी नहीं लगाना होता है। तो यहाँ पर रिस्क किसी प्रकार का नहीं होता है। इनकम की बात करें तो यहाँ इनकम करने के लिए आपके पास कोई दायरा नहीं है, कोई लिमिट नहीं है। आपकी सीखने की शक्ति और आपकी मेहनत करने की शक्ति पर डिपेंड करेगा कि आप कितनी इनकम यहाँ से कर सकते हैं। ये मैं दावे के साथ बोल सकता हूँ, यदि आप तीन से चार महीने लगाकर यहाँ पर सीरियसली काम करते हैं तो आपकी वर्तमान इनकम अभी जो आ रही है, हो सकता है उसके बराबर या उससे ऊपर भी यहाँ पर इनकम पहुँच सकती है। इन्वेस्टमेंट बिल्कुल नहीं करना है। ग्रोथ की बात करें तो growth it's too fast, very fast, क्योंकि यहाँ पर आपका काम करने का जो दायरा है वो अनलिमिट, अनलिमिटेड होता है और यहाँ पर आपके काम करने के घंटे वो चौबीस घंटे से बाहर निकल जाते हैं। यहाँ टाइम की मल्टीप्लिकेशन होती है, टाइम की लिवरेजिंग, लिवरेजिंग होती है। यहाँ पर बहुत कुछ ऐसा है जो आपने आज से पहले कभी नहीं सुना होगा। सिर्फ इतना समझिए कि यहाँ पर आप अकेले काम नहीं करेंगे, यहाँ पर आपके जैसे ना जानो कितने लोग सैकड़ों आपके लिए काम करेंगे। यानी कि आपके द्वारा किया गया का, किया गया काम तो आपको फल देगा ही देगा, साथ में आपके साथ जो लोग काम करेंगे उनके द्वारा किया गया काम भी आपको प्रॉफिट देने वाला है। इसलिए यहाँ पर जो इनकम की ग्रोथ है वो बहुत फास्ट है और आप एक से डेढ़ साल, हो सकता है एक साल में भी आप बहुत अच्छी अर्निंग, बहुत अच्छा अर्निंग सोर्स यहाँ से बना सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज की हमारी ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। बहुत अच्छा कंपैरिजन मैंने आपकी वर्तमान अर्निंग सोर्स से रेनाटस का किया है, आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। आप हमारे ग्रुप team flag से जुड़कर इस बिजनेस को बहुत तेज़ी से ग्रो कर सकते हैं, अपनी इनकम को ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि team flag देता है आपको एक शानदार अच्छा टेक्निकल सपोर्ट देगा, आपको एक अनोखा अनुभव। सिर्फ मोबाइल के माध्यम से घर बैठकर आप अपने इस बिजनेस को कर सकते हैं और साथ ही साथ अपनी इनकम को बहुत तेज़ी से बूस्टअप कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। किसी प्रकार की कैसी भी समस्या है तो आप मुझे कभी भी कॉल कर सकते हैं और इस बिज़नेस के बारे में पूछ सकते हैं। इसके अलावा मेरे चैनल पर जाकर आप इस बिजनेस से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो हैं जिन्हें आप देख सकते हैं। क्या करना है, कैसे करना है, यहाँ पर इनकम कैसे होगी, इन सभी सवालों का जवाब आपको मेरे चैनल पर मिल सकता है, या आप मेरे व्हाट्सएप पर मैसेज कर कर और कुछ भी जानकारी लेना चाहते हैं तो वो पूछ सकते हैं। तो दोस्तों, अभी तक मेरी वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। बहुत जल्द मुलाकात होगी एक अच्छे और बढ़िया टॉपिक के साथ। Thank you.